Hello pharma hub community, आज का हमारा टॉपिक है Climbing film evaporator. ठीक है, आज के हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे कौन सा evaporator, Climbing film evaporator. हमने पिछली दो वीडियोस में क्या पढ़ रखा है, हॉरिजॉन्टल ट्यूब evaporator और Steam jacketed kettle, जो Steam jacketed kettle होती है उसके बारे में पढ़ रखा है। उसकी जो मैंने लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, अगर आपने वो देखना है तो वो पीछे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हो। इस वाली वीडियो में हम Climbing film evaporator पढ़ने वाले हैं और या फिर फोर्स्ड सर्कुलेशन evaporator, ये दोनों evaporator आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे। सबसे पहला कौन सा है, Climbing film evaporator. इसका प्रिंसिपल और सभी इवेपोरेटर्स का प्रिंसिपल, सिर्फ इसका नहीं, हर कोई जो भी evaporator होता है उनके सिर्फ सेम ही प्रिंसिपल होते हैं। कौन से प्रिंसिपल होते हैं कि वो कौन से प्रिंसिपल पर वर्क करते हैं, इवेपोरेशन एंड हीट ट्रांसफ़र। सबका एक ही फिनोमिना सब में चलता है जो होता है इवेपोरेशन और हीट ट्रांसफ़र। किसी का भी प्रिंसिपल लिखना, आप ये लिख सकते हो कि the evaporator works on the principle of the evaporation and the heat transfer. मतलब क्या होगी, इसमें इवेपोरेशन हो रही है और कैसे हो रही है, हीट ट्रांसफर होने की वजह से हो रही है। सबसे पहले इसकी construction पढ़ते हैं, इसमें क्या क्या लगा होता है। एक हमारे पास एक मेटेलिक सिलेंडर होता है सबसे पहले, ठीक है, एक सिलेंडर होता है। उसके बाद क्या होता है, इसके अंदर हमारी तीन चार ट्यूब्स लगी होती हैं जो कि वर्टिकली प्लेस्ड होती हैं, मतलब ऐसी वर्टिकली प्लेस्ड होती हैं। और जो इसके अंदर एक एक्स्ट्रा चीज़ लगी होती है वो कहती है डिफ्लेक्टर लगा होता है। इसके बारे में हम पढ़ेंगे क्यों लगा होता है, कैसे, पहले हम पढ़ लेते हैं कि लगा क्या होता है इसमें। और एक क्या लगा होता है हमारे पास, साइक्लोन सेपरेटर। और ये जो पंप होता है हमारे पास, हम दो, हमने मैंने पहले बोला कि हम दो पढ़ने वाले हैं, जहाँ एक Climbing film evaporator जहाँ फिर फोर्स्ड सर्कुलेशन evaporator. जो Climbing film evaporator और फोर्स्ड सर्कुलेशन इवेपोरेशन में बस इतना फ़र्क होता है कि इसमें ये पंप नहीं लगा होता, ठीक है, ये बिना पंप के होती है Climbing film evaporator. और जो हमारे पास फोर्स्ड सर्कुलेशन होता है, जो हमारे पास फोर्स्ड सर्कुलेशन होता है उसमें ये पंप लगा होता है। पंप का काम क्या होता है, किसी भी पंप का काम होता है किसी प्रेशर से किसी चीज़ को डालना, ठीक है। तो फोर्स्ड से समझ आ रहा है कि यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा फोर्स लग रही है, तो वो फोर्स कौन लगाएगा, पंप लगाएगा। इसलिए मैंने इसको थोड़ा हाईलाइट कर रखा है कि इसका अलग सा रोल है कि Climbing film evaporator में हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। जब आप इसकी डायग्राम बनाओगे तो आप इसको यूज़ नहीं करोगे, आप इसको नहीं बनाओगे। अगर आपने फोर्स्ड सर्कुलेशन की बनानी है तो उसकी सारी डायग्राम भी सेम ही रहेगी, बट उसमें यहाँ पे क्या लग जाएगा, पंप लग जाएगा, ठीक है। अभी हम पढ़ते हैं इसकी working कैसे है, कैसे काम करता है। सबसे पहले क्या करते हैं, हम यहाँ से फीड इनलेट करते हैं। कोई भी लिक्विड जिसको हमने इवेपोरेट करके हमें प्रोडक्ट चाहिए, जो कुछ भी चाहिए, हम उसको क्या करेंगे, यहाँ के इनलेट से अंदर डालेंगे फीड को। फीड को जब अंदर डाल देंगे तो क्या होगा, यहाँ पे फीड जाएगी, हमारा लिक्विड जाएगा। ये जो Steam होती है इसमें भरी होती है, किसमें भरी होती है, ये जो हमने वर्टिकली पाइप्स लगा रखी होती है मेटेलिक की, मेटेलिक पाइप्स होती हैं ये, तो इसमें क्या भर रखी होती है, स्टीम्स भर रखी होती हैं। जो Steam होती है वो क्या होती है, गर्म होती है, सबको पता है, नॉर्मल सी बात है कि भाप, भाप Steam होती क्या है, भाप ही होती है, जिसको भाप भी बोलते हैं, भाप, जो, जो भी आप कुछ कहना चाहते हो कह सकते हो, वो होती है।
उसको हम क्या करते हैं, जब भी वो भाप होती है वो गर्म होती है, जो जहाँ से हम लिक्विड डालते हैं वो क्या करता है, इसकी भाप में से जो हीट होती है उसको क्या कर लेता है, अब्जॉर्ब कर लेता है। अब्जॉर्ब करने के बाद क्या होता है, वो बबल्स में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना। जैसे वाटर वेपर्स हमें पता क्या होता है, वो सिंपली बबल्स होते हैं। जो पानी आएगा वो जब पानी को बॉयल करते हैं तो ऊपर क्या आते हैं, बबल्स ही आते हैं ना। वही चीज़ इसमें है कि जब हम इसको पास करवाएंगे तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये बबल्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ये जो डिफ्लेक्टर होता है ये क्या करता है, ये जो अपने बबल्स होते हैं इसको वापस से रिटर्न कर देता है, मतलब वेपर्स को अलग कर देता है और जो लिक्विड होता है उसको अलग करके जो अच्छे से वेपर्स में कन्वर्ट नहीं हुआ होता उसको क्या करता है, फिर से रिटर्न पाइप में डाल देता है, जो फिर से रिपीट होके वापस आता है ताकि अच्छे से वो रिफाइन हो सके, ठीक है। और बाकी का क्या होता है, ये जो वेपर्स होते हैं आगे साइक्लोन सेपरेटर में जाते हैं। इसमें क्या होता है, अभी वेपर्स में भी कुछ अच्छी तरह से फॉर्म्ड वेपर हो जाएंगे और कुछ जो बच जाएंगे, जो अच्छे से वेपर्स कन्वर्ट नहीं हुए होते, वो क्या करता है, साइक्लोन सेपरेटर वेपर्स को अलग कर देता है, लिक्विड अमाउंट को वापस से रिटर्न पाइप में भेज देता है। और फिर ये जो डिफ्लेक्टर का डिफ्लेक्ट किया हुआ लिक्विड और यहाँ से जो वेपर्स और ये जो डिफ्रेंशिएट हुआ जो लिक्विड होता है वो वापस से रिटर्न पाइप में आता है। रिटर्न पाइप से फिर से वो वापस ऊपर को जाना स्टार्ट कर देता है और जिस प्रोसेस कंटिन्यूसली चलती रहती है जब तक हमें कोई अच्छा कंसनट्रेटेड प्रोडक्ट नहीं मिल जाता। अगर हम जब भी कोई कंसनट्रेटेड प्रोडक्ट मिल गया वो हमें इस इनलेट से बाहर वापस मिल जाएगा, ठीक है। ये इसका सिंपल सा मैकेनिज्म होता है। और ये जो पंप होता है ये फोर्स्ड सर्कुलेशन में लगा होता है, इसमें नहीं लगा होता। फोर्स्ड सर्कुलेशन में इसलिए लगा होता है कि फोर्स्ड सर्कुलेशन में हम इस पंप को डालते हैं ताकि फीड जो है वो अच्छे से ऊपर को जा सके, जो हमने लिक्विड डाला वो फोर्सफुली ऊपर को जाए और जो अच्छी तरह से इसकी हीट को अब्जॉर्ब करे और फिर से रिटर्न हो जाए, ठीक है। सेम मैकेनिज्म उसमें भी रहता है, बट इसमें क्या होता है, पंप नहीं लगा होता, फोर्स सर्कुलेशन में पंप लगा होता है। यही डिफरेंस है बस Climbing film evaporator में और फोर्स्ड सर्कुलेशन में। बच्चों देखो, Climbing film evaporator के नाम से पता चल रहा है कि यहाँ से क्लाइंब होगा, मतलब हम कहते हैं ना माउंटेन क्लाइंब करना, मतलब माउंटेन के ऊपर को जाना। यहाँ पे भी क्या करेंगे, फीड को इंसर्ट करेंगे, लिक्विड क्या होगा ऊपर को जाएगा, Steam को ऑब्जॉर्ब करके, Steam की हीट को ऑब्जॉर्ब करके ऊपर को जाएगा, बबल्स में कन्वर्ट होगा, डिफ्लेक्टर वेपर्स को अलग कर देगा और बबल्स जो लिक्विड वाले होंगे उनको अलग कर देगा, और ये जो लिक्विड होगा वापस से रिटर्न पाइप के थ्रू अंदर चला जाएगा यहाँ पे सिलेंडर के। और जो यहाँ पे क्या बोलते हैं, जो वेपर्स होंगे वो साइक्लोन सेपरेटर में आएंगे, वेपर्स अलग हो जाएंगे, लिक्विड फिर से इधर को वापस आ जाएगा। और जहाँ पे जो कंडेंसेट, हमें पता, हमने हर वीडियो में पढ़ा है कंडेंसेट क्या होता है, जो Steam जो होती है जब ठंडी पड़ जाती है तो वो क्या बन जाती है, कंडेंसेट, मतलब वो कंडेंस होकर फिर से वाटर बन जाती है। जो कंडेंसेट है उसको हम यहाँ से बाहर निकाल लेंगे, बाकी सारा कुछ सेम ही रहेगा, ठीक है। ये सिंपल सा इसका मैकेनिज्म और प्रिंसिपल था। I hope आप सबको समझ लग गया होगा अच्छे से। तो अगर आपको ये समझ लग चुका है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाकी अगर इसके नोट्स चाहिए होंगे तो कमेंट सेक्शन में बता देना। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।